ये केस स्टडी आज हमारे सामने, जहां पे मुझे कमेंट करके किसी ने पूछा, Viplav Sir मेरे इन्वेस्टमेंट सही है या नहीं मुझे बताइए। उन्होंने अपनी डिटेल भेजी है यूट्यूब पे कमेंट करके, तो मैंने कहा आज इसी पे वीडियो बनाए, क्योंकि ये सवाल सभी के मन में होता है कि मेरे पास ये ये इन्वेस्टमेंट्स हैं अलग अलग तरीके के और मैं जीवन में क्या करूं, सही है या नहीं, या बेस्ट प्लान बता दीजिए। सारा यूट्यूब कॉमेंट्स इसी से भरा होता है मेरा। तो आइए हम लोग इसको देखते हैं, डिटेल में वीडियो को डिस्कस करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Hi, I am Viplav Majumdar, I am founder of Plan Your World. So discuss करते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को। सर एक बात बताएं, मैंने पोस्ट ऑफिस में NSC 30 लाख की की है, KVP में 40 लाख, FDs में 50 लाख और अब रिसेंटली Mutual Funds में 20 लाख Invest किया है। क्या मैंने सही किया है? प्लीज सर रिप्लाई करें। अब मैं FDs क्लोज करके पैसा Mutual Funds में Invest कर रहा हूं। सो, बहुत सारे सवाल हैं आपके लाइफ से जुड़ते हुए हैं। हो सकता है आपने पीएफ में किया हो, हो सकता है आपने पीपीएफ में किया हो, कुछ ज़मीनों में किया हो। मन में सबके एक सवाल होता है, तो इसको कैसे चेक करें और मिडिल क्लास में है तो कैसे चेक करें? ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि मिडिल क्लास में हम इसको कैसे चेक करें, हम सही हैं क्या। क्योंकि जब अपर क्लास की बात करता हूं तो एक वर्ड आता है पोर्टफोलियो। सो अपर क्लास वाले क्या कहते हैं, मेरे पास पोर्टफोलियो में ये चीज़ें हैं, मैं सही कर रहा हूं। सो वहां पे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। किसी से मैंने कहा कि उनके बच्चे के लिए उनको साढ़े चार करोड़ की जरूरत है, उन्होंने कहा साढ़े बारह करोड़ अकाउंट में। तो वहां फर्क पड़ता है कहाँ क्या Invest किया है, वो मैनेज कर लेंगे। लेकिन आपके जीवन में आप अमीर कैसे बनोगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आपके जीवन में अमीर होने का या फाइनेंशियल सक्सेस का मतलब क्या है, आइए हम लोग देखते हैं। विनोद बांगरू जी का सवाल है, तो विनोद बांगरू जी की स्थिति में क्या-क्या सिचुएशन बनती है और मेरे सवाल उनसे क्या है as a planner, so as a coach, वो देखते हैं। सबसे पहला पर्पस, आपका पर्पस क्या है? विनोद जी का पर्पस बहुत सिंपल सा यहाँ पे मुझे दिख रहा है, that is wealth creation, कि मैं अपनी वेल्थ को बना लूं, वेल्थ को बड़े से बड़ा वेल्थ बना लूं। तो फ्रेंड्स यहीं पे एक बात आती है कि wealth creation को पहले समझ लें। Wealth creation क्या है? अगर आप मिडिल क्लास में हैं और wealth creation की बात करते हैं, इसका मतलब कहीं कुछ गलत हो रहा है। मैं आपसे ये बोलूं, आपके जीवन में बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपके लाइफ में हैं। सो एक छोटा सा प्रश्न जो आप अपने ज्योतिषी से पूछते हैं कि मान लेता हूं आपकी उम्र 30 साल, 40 साल, 50 साल है, तो आप पूछते हो कि 60 की उम्र तक मेरी जीवन कैसा है या पूरा जीवन कैसा है। इसका मतलब क्या है, 60 तक मेरी जितनी जिम्मेदारियां हैं मैं उन सबको पूरा करूंगा और उसके बाद के जीवन में मेरी लाइफ कैसी रहेगी। सो, जब आप वेल्थ की बात करते हैं, what is wealth? Financially free लोग, जो एच एन आई सेगमेंट है, जो अपर सेगमेंट है, they are financially free.
उनकी पूरी जिंदगी के पैसे उनके पास है, उनको घर चलाने के लिए जॉब करने की, बिजनेस करने की जरूरत नहीं पड़ती है और बाय डिफॉल्ट उनके पास प्रोफेशनली मैनेज बिजनेसेस होते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है हमारे सामने, हमें मिडिल क्लास में हमने वर्ड सीख लिए पोर्टफोलियो के, चाहे सीएनबीसी से या किसी से। अब प्रॉब्लम यह है कि मेरे जीवन में जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं इनका खर्चा है मान लीजिए 3 करोड़। सो मेरे पास ही लाइफ में मान लेता हूं 3 सिचुएशन है, मेरे पास 3 करोड़ है, मेरे पास 2 करोड़ है और मेरे पास 6 करोड़ है। भाई अगर मेरे पास 6 करोड़ हैं तो 3 करोड़ सरप्लस है, 3 करोड़ है तो एंड्स मैच हो रहे हैं, और 2 करोड़ है तो मैं घाटे में हूं, मैं अपनी जीवन की चीजें पूरी नहीं कर पाऊंगा। और मिडिल क्लास की सच्चाई यह है कि maximum middle class including retirement, जब सारी जिम्मेदारियों में रिटायरमेंट को ऐड कर लेते हैं तो 2 करोड़ के आसपास, मतलब कहने का सेंस ये है कि उनके पास पैसा कम होता है। सो, ये स्थिति लगभग सबकी होती है। तो what is wealth creation in middle class मुझे नहीं पता, क्योंकि wealth creation बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है मिडिल क्लास के लिए। अब आगे देखते हैं कि सिचुएशन इनकी क्या है और हम क्या मानते हैं वेल्थ को। तो चलिए, मिडिल क्लास से हमें अमीर होना है तो वेल्थ क्रिएट करने का फॉर्मूला क्या है? मिडिल क्लास के लिए एक ही उपाय है, क्या लेके पैदा हुए हैं ये दिमाग। आपने परचेजिंग पावर बढ़ाने के लिए पढ़ाई की और पढ़ाई करके आप एक सर्विस करते हो, बिजनेस करते हो, जो भी आप करते हो, बेसिकली आपको पैसा चाहिए। अब सेविंग्स जो होंगी आपकी इस करियर में, 30 से 35 साल का करियर है, इसी पीरियड में जो सेविंग्स हैं इसको प्रॉपरली मैनेज करके आप अमीर हो सकते हैं। कैसे होंगे? Investing savings with financial planning skills, क्योंकि इस स्किल के बिना काम नहीं हो सकता, तो स्किल तो चाहिए ही चाहिए और राइट स्किल्स चाहिए। दो ही उपाय है आपके सामने, या एक एडवाइजर ले लीजिए। बाय डिफॉल्ट आपकी दुनिया में एडवाइजर नहीं है और आप अगर मिडिल क्लास में हैं तो ये एडवाइजर आपको मिलेगा भी नहीं, क्योंकि 1 लाख से लेकर 3 लाख तक इनकी फीस होती है साल की, डायरेक्टली लें चाहे इनडायरेक्टली लें। दूसरा पहलू आपके सामने क्या है कि आप खुद पढ़ लें, सो इसके बारे में योर ओन नॉलेज। सो ये दोनों चीजें आपके सामने होती हैं। बट होगा क्या, करियर में सेविंग्स करके और इन्वेस्ट करके सही तरीके से ही अमीर हुआ जा सकता है। अब सिचुएशन हमारे सामने क्या है, नॉर्मली हम वेल्थ कैसे क्रिएट करते हैं, wealth creation का रूल क्या है, increasing purchasing power. So purchasing power की अगर मैं बात करूं, आपको अगर उनके पास सवाल है, उस सवाल को समझने के लिए, विनोद बांगरू जी का सवाल समझने के लिए ये समझने की जरूरत बहुत ज्यादा है अपने आप में। मान लीजिए आपके पास 5 लाख रुपए है और आज आपके पास उस 5 लाख से आप 3 सेब खरीद पाते हैं। सो इसका क्या मतलब हुआ आपके जीवन में?
सो, आप इन्वेस्ट कब करोगे? टू मेक मोर एप्पल्स, ज्यादा सेब आप खरीद पाओ इसके लिए आप इन्वेस्ट करोगे, ठीक। Money is a medium to buy. तो हमारी फीलिंग क्या आती है भाई, हम एक्सपेक्ट क्या करते हैं, हमने तीन सेब के पैसे जमा किए, जब वापस आएंगे तो इतने सेब खरीद लूंगा, उस मैच्योरिटी से फीलिंग सबकी है। भारतवर्ष में जितने लोग इन्वेस्ट करते हैं सबकी फीलिंग यही है। अब ये ना मिले तो ये मिल जाए, भाई कुछ तो बढ़ के मिलेगा, लेकिन सच्चाई क्या है, आप जितना इन्वेस्ट करोगे उससे कम लेके आओगे, ये बात की गारंटी है। और इसका क्या मतलब है ये देखते हैं हम। सो, अमीर कैसे होते हैं? अमीर होने के लिए आप क्या यूज करोगे? तीस से पैंतीस साल का करियर है। सो, यहां पे हमने एक एग्जांपल लिया है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। आप सेविंग्स पे पावर ऑफ कंपाउंडिंग लगाएंगे तो कैसे चलेगा ये? एक आदमी दस हजार रुपए महीने का इन्वेस्टमेंट करता है तीस साल तक, ठीक। तीस साल के लिए इन्वेस्टमेंट किया, पंद्रह परसेंट का रिटर्न है, छत्तीस लाख रुपए टोटल का इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब छत्तीस लाख इन्वेस्ट करके कितने बने? Five point six crore. Great achievement. अगर बढ़ती हुई सैलरी लगा देगा और अच्छा होगा। लेकिन अब मैं यहां पे टाइम फैक्टर को ले लेता हूं। तो एक फैक्टर हमने क्या ले लिया, पावर ऑफ कंपाउंडिंग के तीन फैक्टर होते हैं, मैं दो की बात कर रहा हूं। सो हमने एक फैक्टर ले लिया टाइम का, तो टाइम का फैक्टर लिया तीस साल, इंटरेस्ट रेट का फैक्टर लिया पंद्रह परसेंट। अब मैटर यह है कि आपने इन्वेस्टमेंट जब किया तो तीस साल का इन्वेस्टमेंट टोटल है। अब फील क्या आया, तीस साल बहुत होता है, चलो एक काम करते हैं बीस साल बाद शुरू करेंगे, तीस हजार रुपए महीना इन्वेस्ट कर दूंगा, यही तो करना पड़ेगा, ज्यादा पैसा करना पड़ेगा, ऑब्वियसली भाई ज्यादा करना पड़ेगा, लेकिन कितना करना पड़ेगा और क्या रिजल्ट होगा। तो इन्होंने कहा चलो मैं होशियारी के साथ तीस हजार रुपए महीना इन्वेस्ट करूंगा मंथली और छत्तीस लाख रुपए ही जाएंगे, पंद्रह परसेंट में मिलेगा, ठीक है, थोड़ा सा फंड ऊपर नीचे होगा। पावर ऑफ कंपाउंडिंग तो पढ़ाया नहीं गया, ठीक। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है छत्तीस लाख जमा किया, फ्यूचर वैल्यू सेवेंटी एट लैक्स। अब wealth creation कहां गई, कहां है wealth creation? क्या wealth creation है? क्या ये इंफॉर्मेशन के तौर पे इस वीडियो को सुनने लायक है या फिर आपके जीवन में इसका एक बहुत बड़ा महत्व है? ये अपने आप में लाइफ चेंजिंग या लाइफ को खराब करने वाला डिसीजन रहा। अब यही व्यक्ति अमीर होना चाहता है, दो लाख दस हजार रुपए महीना लगाए तो जा करके हो पाएगा। ये कैलकुलेशन समझ में आ गई। अब हम आगे चलते हैं, क्या होता है। विनोद बांगरू जी ने कुछ इन्वेस्टमेंट्स कर रखे हैं, किसमें किसमें किए हैं? NSC में, पीएफ में। क्या करता है ये सब? जितने इन्वेस्टमेंट हैं, जितने भी इन्वेस्टमेंट, उन सब की बात करता हूं तो these are giving you negative returns. कैसे? सात परसेंट की आपकी महंगाई है, पोस्ट टैक्स रिटर्न कितना मिला टैक्स देने के बाद? महंगाई से कम।
अब महंगाई से कम रिटर्न मिला तो क्या ये व्यक्ति जीवन में अमीर हो पाएगा? एक छोटी सी चीज याद रखिए, सेवन परसेंट चाहिए रिटर्न। अगर आपने सात से नीचे बनाया तो आप लॉस कर रहे हैं। सेवन परसेंट सिर्फ और सिर्फ पैसे की वैल्यू मेंटेन रखने के लिए चाहिए। ये तीन सेब मेंटेन रखने के लिए। क्या सिचुएशन है? सिचुएशन ये है, पांच लाख रुपए आपने इन्वेस्ट कर दिए, आपको एक बताया गया कि अच्छा रिटर्न मिलेगा, सो अच्छा रिटर्न ने पैसा लगा दिया, गारंटीड बारह लाख रुपए लगभग मिलते हैं पंद्रह साल बाद, और आपको फील हुआ कि मैं अमीर हो जाऊंगा। यही चीज विनोद बांगरू जी ने की हुई है। अब विनोद बांगरू जी को एक बात समझनी पड़ेगी बहुत कायदे से कि तीन सेब की बजाय पंद्रह साल बाद ढाई सेब ही खरीद पाएंगे। सो सात परसेंट से नीचे का रिटर्न हुआ तो आपके पास इतना ही मिलेगा। हमें क्या लगा था पैसा बढ़ा के लेंगे, हमें क्या लगा था मैं वेल्थ बनाऊंगा। अरे भैया, अगर सिर्फ इतना मेंटेन करना था तो आपको लगभग लगभग चौदह लाख रुपए चाहिए थे, लेकिन ऐसा कोई प्रोडक्ट जल्दी आपके सामने नहीं आता। क्यों? क्योंकि जो आपको कोई कुछ बेच रहा है उसका पर्पज है कि आप उसकी चीज खरीदो। आप पोस्ट ऑफिस जाओगे, पोस्ट ऑफिस एजेंट को क्या पड़ी है आपको रियल रेट ऑफ रिटर्न बताने की, पड़ी है कुछ? उसको कोई जरूरत है? अरे बता देगा। इंश्योरेंस एजेंट आपको बता दे कि भाई साहब पोस्ट टैक्स रिटर्न ले लो, आपको पोस्ट टैक्स रिटर्न आठ परसेंट नौ परसेंट मिल जाए गारंटीड, तो आप अमीर हो जाओगे। क्यों बताएगा? उसका कोई भी प्रोडक्ट छह परसेंट चार परसेंट पांच परसेंट से ऊपर देगा ही नहीं, पूरे जन्म में नहीं देगा। आप देख लो, सबसे ज्यादा नुकसान गारंटी के साथ किसने दिया? सबसे बड़ी कंपनी इंश्योरेंस की, उसने दिया, पूरी जिंदगियां खराब की इंश्योरेंस में इन्वेस्टमेंट करा के। क्या हमारे आपके पिताजी ने कम पैसे लगाए? सबने ज्यादा ज्यादा पैसे लगाए, लेकिन क्या लेके निकले? कुछ नहीं। मुफलिसी किस बात के लिए? इसीलिए है। अब पॉइंट यह है कि हम बिना चेक किए कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। वेल्थ बनानी है तो post tax return should be at least nine percent, वरना रिटर्न कहां से आएगा, वेल्थ कहां से बनेगी? सो वेल्थ तो बन ही नहीं सकती। अब ये तो हुए उनके इन्वेस्टमेंट्स का एक एनालिसिस। अभी एक पहलू और आता है कि उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट किया है वो अलग-अलग किया है। किसमें किसमें किया है? इन्होंने तीस लाख किया है NSC में, KVP में चालीस लाख, FDs में पचास लाख। सारे के सारे नेगेटिव रिटर्न देंगे विनोद जी आपको। अब बीस लाख रुपए म्यूचुअल फंड में लगाए, क्या हो गई सिचुएशन? आपने तमाम तरह से अलग-अलग इन्वेस्टमेंट किए, ये इन्वेस्टमेंट्स आपने किए, ठीक। अब इन सबको जोड़ के जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ये आपको दे रहा है पांच टका, ये आपको दे रहा है साढ़े चार टका, कोई आपको दे रहा है छह टका। अब बाकी पैसा तो आपने इधर लगा रखा है, थोड़ा सा पैसा एक साइड लगा है जो आपको दस परसेंट दे देगा, मान लेते हैं।
कुल मिला के इन सब का रिटर्न अगर देखूं तो क्या सेवन परसेंट से ऊपर आया? 99.99% इंडियंस इसमें ही फेल होते हैं, क्योंकि हम अमीरों की स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं। कहां लगा दूं कि ओवरऑल ऑल रिटर्न आ जाएगा। और ये स्ट्रेटेजी सिर्फ उनको काम आती है जो एसेट एलोकेशन पोर्टफोलियो में अमीरों के हिसाब से करते हैं। क्यों? जो मैंने आपको दिखाया, क्या दिखाया? अगर रिस्पॉन्सिबिलिटीज के लिए तीन करोड़ है, आपके पास छह करोड़ है, तो तीन करोड़ अलग कर दीजिए, छह करोड़ का जो तीन करोड़ एक्स्ट्रा बचा या दो करोड़ एक्स्ट्रा बचा, उस पैसे को पोर्टफोलियो बना लीजिए। सो एसेट एलोकेशन की जो स्ट्रैटेजी है वो स्ट्रैटेजी यहाँ पे शायद काम ना आए, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ विनोद बांगरू जी मिडिल क्लास के हैं, तो ये उनकी लाइफ की सिचुएशन आने वाली है। क्या है situation? Questions for your situation in life. पहली चीज, उम्र क्या है मुझे नहीं पता। अब मैं मान लेता हूं तीस साल के हैं, चालीस साल के हैं, पचास साल के हैं, सिक्सटी ईयर्स के हैं, ये मैंने मान लिया। अगर साठ साल के हैं, सारी जिम्मेदारियां पूरी हो चुकी है, सिर्फ कैपिटल प्रोटेक्ट करके रखना है, तो भी आपको मिनिमम आठ परसेंट का रिटर्न तो चाहिए, वो बना लीजिए। अगर आप इससे नीचे की एज पे हैं तो ये सारी जिम्मेदारियां आपकी हैं। चाहे आप तीस साल के हैं तो आपके सामने जिम्मेदारियां हैं, आप अगर चालीस के हैं तो जिम्मेदारियां, पचास के हैं तो जिम्मेदारियां। अब जिम्मेदारियों का मतलब क्या है? घर खरीदना है, कार खरीदनी है, ठीक, इसका एक बजट है। आपके सामने बच्चे की एजुकेशन, मास्टर्स, उसका सेटलमेंट, उसकी मैरिज। हम चाहते हैं बच्चे को बहुत अच्छे से सेटल करें। जब हम जाएं रिश्ता मांगने पच्चीस सत्ताईस साल की उम्र में कि भाई मेरे बेटा या बेटी के लिए रिश्ता देखना है, तो एक गर्व के साथ जाएं, इतने नंबर आए थे, इस कॉलेज से पढ़ाई की थी, इतनी इसकी सैलरी है। भाई दहेज आप नहीं लेंगे, मैंने मान लिया ना, आप दहेज देंगे, लेकिन बताएंगे तो बच्चा क्या करता है, बच्ची क्या करती है। उस वक्त ये कैसे तय होगा? ये तय होगा कॉलेज से। अच्छा कॉलेज, क्या इसकी फीस रुकी रहेगी? अगर आज दस लाख लगता है तो छब्बीस लाख लगेगा दस साल बाद। अगर आप बीस लाख का बजट लेके चल रहे हैं तो बावन लाख रुपए देने हैं दस साल के बाद। तो आपको तो गोल वाइज चलना है। अब मेरा रिटर्न ओवरऑल अगर सात से नीचे है गारंटी के नाम पे, तो गारंटी मुझे क्या चाहिए थी? देखिए, दो गारंटियों में से चुन लीजिए। सक्सेसफुल फादर, बच्चे से आंख मिला के बोल सके कि जिस कॉलेज में चाहता है उस कॉलेज में एडमिशन ले, या फिर गारंटी उस पोस्ट ऑफिस एजेंट की, गारंटी उस इंश्योरेंस एजेंट की, गारंटी बैंक वाले के FD की, या म्यूचुअल फंड वाले के इस डायलॉग के कि सर बहुत अच्छी जिंदगी मिलेगी, कॉर्पस बहुत अच्छा बन जाएगा रिटायरमेंट का।
नहीं, आपकी लाइफ है, you have to calculate. कोई दूसरा इंटरेस्टेड हो ही नहीं सकता आपको अमीर बनाना है। भाई सबके पास अपने अपने कुछ ना कुछ स्कीम है और सारी बेस्ट है, सब कहते हैं मेरे पास बेस्ट है। एक ही चीज बचा सकती है आपको और वो है पढ़ाई। सिंपल पॉइंट है, रिस्पॉन्सिबल लर्निंग, फाइनेंशियल प्लानिंग, खुद जानना, कोई टेक्निकल चीज नहीं। मैं खुद बीएससी बायो था CFP करने से पहले। अब पॉइंट is, इसको इस तरह से डिफाइन किया इस प्लेटफॉर्म को कि हर इंसान पढ़ पाए। क्यों? क्या इसका स्टैंडर्ड जवाब हो सकता है? जितने लोग मुझसे कमेंट करके पूछते हैं कि स्कीम बता दीजिए, आज सबको जवाब दे रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। आपके लिए कोई बॉदर्ड है इस पूरी दुनिया में? कितनी वीडियोस देखेंगे कि ये सारी चीजें आप कर पाएं? जाइए एक हजार वीडियोस देख लीजिए, किसी की भी देख लीजिए, क्या फर्क पड़ेगा आपकी लाइफ में। बट ये प्लेटफॉर्म इसलिए बनाया है प्लान योर वर्ल्ड का कि रिटायरमेंट के टाइम पे ये जो आप पूरी जिंदगी कॉलर ऊपर करके चलते हैं, रिटायरमेंट के टाइम पे भी पैसे रहें। और इसमें किसी एडवाइजर को इंटरेस्ट नहीं है। कितने साल? एक लाख रुपए हर साल आप देंगे, तीन लाख रुपए हर साल आप देंगे अपने किसी एडवाइजर को? नहीं देने वाले हैं। अमीर लोग दे देंगे, लेकिन आप कैसे दोगे? और दूसरा, आप अगर सिर्फ ये चाहते नहीं नहीं मैं तो इंश्योरेंस से ही कर लूं, भाई आपको अमीर भी होना और FD से ही होना है। कुबेर सर जी से पूरा खजाना ले लीजिए और FD में रख दीजिए तो वो भी लुट जाएगा, वो भी गरीब हो जाएंगे, ये बात की गारंटी है FD के अंदर। फिर कैसे हो सकते हैं अमीर? आपको फाइनेंशियल प्लानिंग और आपको इन्वेस्टमेंट्स दोनों चीजें सीखनी पड़ेंगी। MONEY IQ CLASS से सीख लीजिए, ये सारे आंसर उसी से निकल सकते हैं। क्यों? जिंदगी आपकी कौन कैलकुलेट करेगा? आपकी उम्र जो भी है उसके अकॉर्डिंग। सबसे बड़ा पहलू रिटायरमेंट। इंडिया का कोई भी प्लान, कोई भी प्लान जो बात करता है वो कॉर्पस की बात करता है। पता है ये कॉर्पस कौन सा होता है? ये सिंकिंग फंड होता है, जो आपने सुना है सिंकिंग फंड। सोसाइटीज में एक सिंकिंग फंड बनाया जाता है कि वो पैसा खत्म हो जाएगा कुछ समय के बाद। ये सिंकिंग फंड है। तीस चालीस साल की बात करते हैं, मैक्सिमम इंडियंस के पास पांच से दस साल का सिंकिंग फंड है रिटायरमेंट के बाद। क्यों? हम गारंटी मांगते हैं ना। गारंटी किस चीज की? गारंटी लाइफ में सक्सेस की गारंटी मांग लीजिए, हर महीना खर्चा पूरा चलाने की गारंटी मांग लीजिए, अगर आपके घर में गेस्ट आए तो चाय पिलाने की गारंटी मांग लीजिए। और ये चीज सिर्फ पढ़ाई करके हो सकती है, क्योंकि इतने सारे सवाल किसी के भी जीवन में, भाई तीस के आप हो, चालीस के आप हो, पचास के आप हो, तो इसके जवाब क्या है? आपको पैसा खुद मैनेज करना पड़ेगा, दूसरा कोई नहीं कर सकता। कारण क्या? Requirement based investment. भाई मैंने अगले साल फिर से रिव्यू करनी है अपनी सिचुएशन, इस साल हमने प्लान किया, अगले साल रिव्यू करूंगा। क्यों रिव्यू करूंगा? भाई मेरा रिटायरमेंट में एक साल कम हो गया, सो, मेरे पास जो वर्किंग ईयर्स हैं, जो मेरे पास सेविंग्स के ईयर्स हैं, उसी से तो करेंगे। जस्ट लाइक क्रिकेट, क्रिकेट में आप हर ओवर के बाद आस्किंग रन रेट पूछ लेते हो, आपका मिनिमम रिटर्न कितना है आपकी सफलता के लिए, कितने पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, आपका घर का खर्चा कितने रुपए में चलेगा, आज के पच्चीस हजार में, आपके पचास हजार में या एक लाख में। खर्चा रोक पाएंगे? कोई खर्चा नहीं रुकेगा। डिटेल में रिटायरमेंट प्लानिंग डिस्कस करता हूं MONEY IQ CLASS में। ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक आप मेरे साथ कर सकते हैं MONEY IQ CLASS, जिसमें ये सारे सवालों के जवाब आपको मिलते हैं। और सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए के साथ में इन तीन शामों में अगर कमिटमेंट अपने जीवन के लिए निकाल सकते हैं इन छः घंटों का, मुझे पता है दो सौ निन्यानवे की कोई वैल्यू नहीं है, छः घंटे की वैल्यू है, आपको करना चाहिए। जो भी आपको आज तक बताया गया वो सिर्फ इसलिए बताया गया कि आप कोई ना कोई स्कीम खरीद ले, और आपका जीवन चलता है आपके सवालों के जवाब से, ना कि स्कीम से। म्यूचुअल फंड से अलग कॉर्पस लगता है, FD से सात करोड़ लग जाएंगे, म्यूचुअल फंड से पाँच करोड़ लग जाएंगे रिटायरमेंट के, पेंशन प्लान से लेंगे तो रिटायरमेंट हो ही नहीं सकता, असंभव है। सो आपके लिए कौन सी चीज़ें होंगी ये सब वहीं पर डिस्कस करेंगे हम लोग। गलत इन्वेस्टमेंट कौन कौन से हैं सब आप आइडेंटिफाई करेंगे, टूल्स आपको मिलेंगे, और ये सारी चीजें सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में छह घंटे के साथ। और आप जानेंगे कि पांच से सात साल में फाइनेंशियली फ्री कैसे हो सकते हैं, खुद प्लानिंग करके बैंक के पैसे को यूज करके कैसे फाइनेंशियली फ्री हो सकते हैं। और ये सारी चीजें सिर्फ दो सौ निन्यानवे में आपको मिलती हैं। अगर आपके पास समय की कमी हो तो आप इसी का ले सकते हैं रिकॉर्डेड वर्जन, साथ में मिलेगी मेरी ई बुक और साथ में मिलेगा आपको लाइव सेशन का इनवाइट। ये तीनों चीजें आपको मिलती हैं फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज में। Links are in the description. Vinod Bangru ji, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका जवाब डायरेक्ट तो नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे जवाब आपको मिल गए होंगे, हिंट मिल गए होंगे आपको।